क्या एल्विश यादव ने व्लॉग में बता दिया अपनी गर्ल्फरिंड का नाम? Q&A सेशन में पूछा गर्ल्फरिंड से जुड़ा कई सवाल, विल क्या है पूरी खबर आये जानते हैं इस रिपोर्ट में? एल्विश यादव को बिग बॉस के OTT के सीजन 2 में देखा गया था, इस शो में एल्विश यादव काफी अच्छा गेम खेल रहे थे और उन्हें इस शो से खासा पहचान भी मिली थी एल्विश यादव को फैंस बहुत पसंद करते हैं और उनका एक बॉन्ड मनीशा के साथ शो के अंदर बना था और जिसे फैंस देखना बहुत पसंद करते हैं शो पर एल्विश कई बार अपनी गर्ल्फरिंड का जिक्र कर चुके थे और ये भी कहा था कि उनकी कोई गर्ल्फरिंड है जिससे वो शादी करने वाले हैं अब एल्विश यादव ने अपनी उस गर्ल्फरिंड के बारे में हाल ही में रिवील भी किया है एलविश यादव ने दरसल Q&A सेशन रखा और इस दोरान वो question answer करते अपने fans के साथ नसर आए एलविश के fans उनसे सवाल करते दिखे और उसका जवाब एलविश देते नसर आए उसी दोरान एलविश यादव से उनकी girlfriend के बारे में पूछा किया कि आखिर उनकी girlfriend का नाम क्या है इसका जवाब देते हुए अलविश यादव ने कहा कि मेरी girlfriend बहुत amazing है पंजाब की रहने वाली है और इससे ज़ादा मैं क्या बताओ उसके बारे में मैं उसका नाम अभी नहीं लेना चाहता हूँ वही उनकी दोस्तों ने कहा कि रहे नाम ना बताओ कम से कम letter तो बता दो first या last letter बता दो तो इस पर एलविश ने कहा कि चलो ठीक है मैं उसके नाम का last letter बता देता हूँ कि last में उसके यह आता है अब fans अंदाज लगाने लगें कि एलविश यादव यहां अपनी ex-girlfriend का दिक्र कर रहे हैं क्या वो कीती महरा के बारे में बात कर रहे हैं वही कुछ लोगोंने मनीशा का भी नाम लेना शुरू कर दिया और कुछ लोग नेहा बैनिवाल का भी नाम लेती नसराएं जो है वो भी कॉलेज में है नेहा को लेकर कई ऐसी खाबरे सामने आई है कि एलविश यादव नेहा को ही डेट कर रहे हैं और वो पंजाब से तालुक रखती है एलविश यादव ने इसी व्लॉग में जब उनसे एक सवाल पूछा गया कि आप पंजाब कब मीट अप रख रहे हैं तो इस पर एलविश ने कहा कि मीट अप क्यों रखोंगा पंजाब में वहाँ तो मैं बरात लेकर आने वाला हूँ तो इस तरीके की बात करते अलविश यादव नसर आए हैं और उन्होंने ये भी कहा है कि जल्द ही वो शादी भी करेंगे जब सब कुछ ठीक हो जाएगा तो बला आप पेलविश यादव को दूल हे के रूप में देखने के लिए इतने एक साइटेड हैं हमें कॉमेंस के जरीए सरूर बताएं